स्टूडेंट क्लास ट्वेल्थ इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन पेपर है, set 1 5851 इसका कोड है। इसका हमने section A कंप्लीट कर लिया है, आप वीडियोस में जाके चेक कर लेना। सेट 1, 2 और 3 के ऑलमोस्ट सेम ही क्वेश्चंस है, बस उनका ऑर्डर आगे पीछे है, तो आप चेक कर लेना प्रीवियस वीडियोस में जाके। इकोनॉमिक्स का, अ, 58.5 वाला जो कोड है, 1 2 3 सेम ही क्वेश्चंस है, ठीक है। तो अब हम इसका सेक्शन बी के, अ, क्वेश्चन करने जा रहे हैं। अ, सेट 1 5851 इसका कोड है। तो सेक्शन बी देख लीजिए। तो सेक्शन बी के क्वेश्चंस ये आपके हिंदी मीडियम के हैं, तो हिंदी मीडियम वाले तो आपने आंसर चेक कर लेना, बाकी इंग्लिश में हम डिस्कस कर लेंगे। तो सेक्शन बी में फर्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 18 है। During the British rule in India, Indian agriculture output witness stagnation due to. तो ब्रिटिश रूल में, अ, इंडिया में इंडियन एग्रीकल्चर आउटपुट किस कारण से स्टेगनेंट हो गया था? तो इसमें आएगा C, land settlement. Land settlement इसका आंसर था, ऑप्शन सी, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर सी ऑप्शन है, लैंड सेटलमेंट। क्वेश्चन नंबर 19 देख लेते हैं। ए पार्ट इसका था, in the first phase of green revolution output was restricted mainly. Green revolution का जो फर्स्ट फेज था उसमें कौन सा आउटपुट था जो रिस्ट्रिक्टेड था? तो इसका था answer wheat and rice. B option इसका करेक्ट है। किस किस ने टिक किया ये कमेंट करके ज़रूर बताना। तो क्वेश्चन 19 का ए वाला पार्ट में वीट एंड राइस आएगा। एंड इसका चॉइस वाला क्वेश्चन था बी वाला, तो इसमें dash is known as the architect of Indian planning. Indian planning के आर्किटेक्ट किसको कहा जाता है? ऑप्शन थे आपके जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर मनमोहन सिंह, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, पीसी मोहा मोहलनोबिस। तो ये बी ऑप्शन इसका करेक्ट था, पीसी मोहलनोबिस। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 19 का जो बी पार्ट है उसमें बी ऑप्शन था इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 20 आपका स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है ये। स्टेटमेंट 1 में कहा गया था great proletarian cultural revolution was introduce in China in 1950। तो ये स्टेटमेंट आपको बतानी थी ट्रू है कि फॉल्स है। तो देखो ये आपका फॉल्स स्टेटमेंट है। ये जो रेवोल्यूशन है ये चाइना में नहीं आया था, इंट्रोड्यूस इतनी डेट में नहीं आया था, ठीक है। और स्टेटमेंट 2, चाइना की growth mainly contributed by the manufacturing sector. China की ग्रोथ में कंट्रीब्यूशन मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का ही है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से ही चाइना की क्या हुई है, बहुत ज़्यादा ग्रोथ हुई है। तो ये ट्रू है, बट स्टेटमेंट 1 आपकी फॉल्स है। तो स्टेटमेंट 1 फॉल्स है, यहाँ पे 1856 आना था, ठीक है। बट सेकंड वाली स्टेटमेंट आपकी ट्रू है, तो इसलिए इसका आंसर बी ऑप्शन है, क्योंकि सेटल स्टेटमेंट 1 फॉल्स है और 2 ट्रू है, तो बी इसका आंसर था। इसका चॉइस वाला क्वेश्चन था इसमें तो बहुत ही सिंपल था चॉइस वाला क्वेश्चन, ये तो सबने ही कर लिया होगा। B part, identify the incorrect statement. Incorrect में इनकरेक्ट स्टेटमेंट छाटनी थी आपको। तो चाइना की इकोनॉमिक ग्रोथ रेट बेटर है पाकिस्तान से, ये तो करेक्ट था, है ना। पाकिस्तान इंडिया से पीछे है एच डी आई रैंकिंग में, ये भी करेक्ट है। 1991 में इंडिया ने न्यू इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लाए थे, ये भी करेक्ट है। तो ये वाली इनकरेक्ट स्टेटमेंट थी। One child policy adopted in Pakistan, Pakistan में थोड़ी ना हुई थी, ये तो चाइना में हुई थी ना वन चाइल्ड पॉलिसी। तो ये आपकी इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपको छाटनी थी। तो इसका आंसर क्या है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का जो बी ऑप्शन है उसका सी आंसर होगा, one child policy norm was adopted in Pakistan, ये आपकी इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को देख ले, ट्वेंटी वन आपका हिंदी मीडियम वालों में ये था, अब इसको डिस्कस कर लेते हैं हम। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन था आपका, dash is the apex institution which plans and evaluates policies related to rural credit needs. कौन सा एक सबसे बड़ा इंस्टीट्यूशन है जो कि पॉलिसी बनाता है, प्लान बनाता है रूरल क्रेडिट नीड्स को पूरा करने के लिए, गांव में जो क्रेडिट नीड है उन्हें पूरा करने के लिए सबसे बड़ा इंस्टीट्यूशन पूछा था आपसे, तो ये था डी, नाबार्ड। ओके, तो किस किस ने नाबार्ड लिखा ये कमेंट करके बताना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का आंसर डी है, नाबार्ड। ओके, ट्वेंटी टू क्वेश्चन देखिए, एजर्शन रीज़न था आपका, तो एक ही एजर्शन रीज़न आया था ड्यूरिंग नाइनटीन एटीज़, एक इसमें आया था और एक आपका section A में आया था ना। तो एजर्शन है during nineteen eighties economic growth rate of Pakistan was more than that of India. Nineteen eighty में इकोनॉमिक ग्रोथ पाकिस्तान का ज़्यादा था इंडिया से, ये तो फॉल्स है ना। नाइनटीन एटी में भी तो इंडिया ज़्यादा आगे था पाकिस्तान से, तो एजर्शन फॉल्स है। बट रीज़न को देखो तो पाकिस्तान ने मिक्स्ड इकोनॉमिक स्ट्रक्चर यूज़ किया था, पाथा इंडिया ने भी मिक्स्ड इकोनॉमी की थी, पाकिस्तान ने भी, ऐसी ये तो ट्रू है आपका, है ना। इसमें दोनों का पार्टिसिपेशन था, पब्लिक का भी और प्राइवेट सेक्टर का भी, तो ये आपका ट्रू है, रीज़न ट्रू है, बट एजर्शन तो फॉल्स है, क्योंकि इन्होंने बोला है इकोनॉमिक ग्रोथ पाकिस्तान की ज़्यादा थी, ये तो फॉल्स है। तो एजर्शन आपका फॉल्स है और रीज़न आपका ट्रू है, जिस कारण से डी ऑप्शन इसका assertion false and reason true वाला डी ऑप्शन इसका करेक्ट था। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, आइडेंटिफाई करना है which of the following are associated with the problem of human capital formation in India. Human capital formation in India की प्रॉब्लम से एसोसिएटेड क्या क्या है, तो एक तो ब्रेन ड्रेन तो पढ़ा होगा आपने, तो ये तो था ही, है ना, ब्रेन ड्रेन, और साथ में आपका राइजिंग पॉपुलेशन भी क्या है, इसमें ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन में प्रॉब्लम लाता है ना, ये तो पक्का है। और बाकी इसमें फर्स्ट और थर्ड तो है, तो देखो फर्स्ट और थर्ड में ये वाला है ना, तो सेकंड वाला भी इसका करेक्ट है, यानी लो एकेडमिक स्टैंडर्ड, हमारे जो एकेडमिक स्टैंडर्ड है वो लो है, तो इस रीज़न से भी ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन नहीं हो पाता है। तो ये तीन रीज़न है इसमें प्रॉब्लम आने की। ओके, तो ये दो तो पक्के थे ना, तो यहाँ पे वन और थ्री तो था ही यहाँ पे इनमें, बाकी थ्री तो किसी में भी थ्री है तो वन नहीं है, है ना, तो वन और थ्री वाला में ये टू भी आएगा, यानी ये भी पता ही एकेडमिक स्टैंडर्ड कम होगा तो ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन नहीं हो पाएगा, तो इसका सी ऑप्शन है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का C option, one second and third. तो इसके बाद ट्वेंटी फोर से लेके ट्वेंटी सेवन तक के क्वेश्चन थे आपके। तो इसमें ट्वेंटी फोर क्वेश्चन को देख लेते हैं। Read the following statement carefully. Statement one है special economic zone SEZ policy has led to huge foreign direct investment flow to China. जो सेज पॉलिसी थी उसमें चाइना, उसके कारण चाइना में बहुत बड़ा F D I foreign direct investment आया, तो ये ट्रू है। ये आपने पढ़ा होगा सेज के बारे में, तो ये ट्रू स्टेटमेंट है। इसी से चाइना में क्या आया था, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आया था। स्टेटमेंट सेकंड की बात करते हैं, चाइना का rapid industrial growth result of its economic reform in 1981। क्या चाइना के रिफॉर्म 1981 में होते तो फॉल्स है ना। चाइना के रिफॉर्म 1978 में हुए थे, तो यानी फर्स्ट स्टेटमेंट तो सेज वाली ट्रू है बट सेकंड वाली इनकरेक्ट है, क्योंकि ये रिफॉर्म इतनी डेट में हुए थे चाइना में, तो यानी फर्स्ट करेक्ट है और सेकंड वाली इनकरेक्ट है, तो फर्स्ट वाली करेक्ट है और सेकंड वाली फॉल्स है, तो ए ऑप्शन इसका आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का आंसर ए ऑप्शन है। इसके बाद क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव आइडेंटिफाई करना था, which of the following is an incorrect function of environment. Environment का कौन सा इनकरेक्ट फंक्शन है, इनकरेक्ट पूछा है। तो सप्लाईज रिसोर्सेज ये तो करेक्ट है, एसिमुलेट वेस्ट ये भी करेक्ट है, प्रोवाइड एस्थेटिक सर्विसेज ये भी करता है इन्वायरमेंट, है ना, ये वाला फंक्शन इनकरेक्ट है इसका, लैंड डिग्रेडेशन, सी ऑप्शन इसका आंसर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का। Question number twenty five C option land degradation. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन था, आइडेंटिफाई करना था कौन सा फॉर्मूला है करेक्ट वर्कर पॉपुलेशन रेशियो का। तो ये तो बहुत ही ईजी है, देखो दिख ही रहा है वर्कर है और पॉपुलेशन रेशियो है, तो वर्कर ऊपर होना चाहिए, पॉपुलेशन नीचे होना चाहिए। तो ये आपको यहाँ दिख रहा है ना, total worker upon total population, B option इसका करेक्ट है। किस किसने टिक किया ये वाले ऑप्शन में बताना ज़रूर। क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स का आंसर बी है। ठीक है, ये तो यहीं से दिख ही रहा है वर्कर और पॉपुलेशन, है ना, वर्कर पहले आएगा पॉपुलेशन बाद में आएगा। इसके बाद इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन, स्टेटमेंट वाला, ये भी स्टेटमेंट वन है, first five year plan of China commenced in the year nineteen fifty six. First five year plan China का इस स्टेट में आया था, ये तो फॉल्स है, ठीक, डेट आप चेक कर लेना, बट इस स्टेट में नहीं आया था, फर्स्ट है इसका क्रॉस है। Statement second, both India and China ने socialist economy model following USSR को फॉलो किया था। यस, ये करेक्ट है, ये सेकंड वाला करेक्ट है बट फर्स्ट वाला फॉल्स है, तो फर्स्ट वाला फॉल्स है और सेकंड करेक्ट है, इट मीन्स आपका फर्स्ट फॉल्स, बी ऑप्शन इसका ठीक है। स्टेटमेंट वन फॉल्स है बट स्टेटमेंट टू ट्रू है। Okay, B option. Question number twenty seven का आंसर क्या होगा, बी।
इसके बाद यहाँ पे एक डायग्राम वाला क्वेश्चन आया हुआ था, तो ये बच्चों बहुत मतलब इजीली समझ भी आ रहा था। देखो क्या है ये, आपको बोला था सिचुएशन ऑफ अर्थ दिखाई गई है इस डायग्राम में, तो बताना था कौन सा इसको किससे रेफर किया गया, इसमें कौन सा अर्थ को कौन सा चैलेंज फेस करना पड़ रहा है। तो देखो अर्थ के मुंह में क्या है, टेम्परेचर है, सॉरी थर्मामीटर है। तो थर्मामीटर का मतलब क्या है कि टेम्परेचर ज़्यादा है अर्थ का, है ना। तो ये टेम्परेचर वाला कंडीशन आपने अर्थ वाली में पढ़ी होगी, क्या होती है इसका, ये किसको रेफर कर रहा है, ये ग्लोबल वार्मिंग को रेफर कर रहा है। तो this picture refer global warming. अब इस ग्लोबल वार्मिंग के ऊपर आपको आ, कुछ पॉइंट्स लिखने थे, तो वो पॉइंट्स आप लिख सकते थे, जैसे कि ग्लोबल वार्मिंग क्या होती है, ये एक फिनोमिना है, gradual increase in average temperature of earth का, जब टेम्परेचर बढ़ जाता है ना तो उसी को ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। ये किस कारण से होता है, due to release of green house gases like C O two, C H four, carbon dioxide, methane, C F Cs atmosphere में जब आ जाते हैं तो इससे इफेक्ट क्या होता है, ग्लेशियर मेल्ट होने शुरू हो जाते हैं, सी लेवल राइज होना शुरू हो जाता है, स्टॉर्म्स, फ्लड, ड्रॉट, ये सब इसके कारण ही आते हैं, है ना, ग्लोबल वार्मिंग के कारण डिजीज स्प्रेड हो जाती है। तो ये आपको पूरा प्रॉपर पॉइंट बताने थे इसमें। तो पहले तो ये डायग्राम से पता चल रहा है ना, थर्मामीटर का मतलब टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, तो कहाँ पे टेम्परेचर इंक्रीज होता है अर्थ का, ग्लोबल वार्मिंग तो है, तो ये तो पढ़ के गए होंगे आप, ठीक है। तो किस किस बच्चे ने ग्लोबल वार्मिंग लिखा और उसके बारे में डिटेल लिख के आए वो भी कमेंट करके बताइएगा। और कुल मिला के आपका पेपर कैसा गया, ठीक है। और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना। And set one, set two, set three almost same ही आंसर है, सबके क्वेश्चन सेम ही थे बट आगे पीछे थे। तो सेट टू वाले भी इन, इस इन क्वेश्चंस को चेक कर लेना, आपके बस ऑर्डर डिफरेंट हो सकते हैं, ठीक है। तो बाकी वीडियो को शेयर ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।